Hello friends, welcome back to my channel sweet corn. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बच्चों से लेके बड़ों तक सबका पसंदीदा डोनट्स के रेसिपी। जी हाँ, वो भी बिना अंडे के और बिना ईस्ट के। जी हाँ, बिना ईस्ट और अंडे के मैंने ऐसे सॉफ्ट सॉफ्ट सा डोनट बना लिया। कैसे बना लिया चलिए देखते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल का नया है दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। पहले मैं एक मिक्सिंग बोल में ले लूँगी एक कप मैदा और फिर मैं उस पर डाल दूँगी आधा कप पाउडर शुगर। शक्कर को ऐसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस के मैंने पाउडर शुगर बना लिया। फिर इन दोनों चीज़ों को मैं मिक्सअप कर लूँगी। अब मैं इसको साइड करके रखूँगी। अब और एक मिक्सिंग बोल में मैं ले लूँगी वन थर्ड कप खट्टा दही यानी कर्ड। फिर मैं उस पर डाल दूँगी एक चम्मच बेकिंग पाउडर और उस पर मैं डाल दूँगी आधा चम्मच बेकिंग सोडा। ये जो कार्ड है ना, ये नॉर्मल टेम्परेचर में रखा हुआ कार्ड में यूज़ कर रही हूँ। अब इन सब चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिक्सअप करूँगी। आप फ्रिज से निकल के वो कर्ड मतलब तुरंत ही यूज़ मत कीजिए, नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाएगा तब अब यूज़ कीजिएगा। देखिए अच्छी तरह से मैं मिक्सअप कर लिया। अब मैं जो मैदा और शक्कर को मिक्स करके रखे थे ना, वो पूरा ही इस पर डाल दूंगी और इसको मिक्सअप करूंगी। उससे पहले इस पर मैं डाल दूंगी एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। फिर मैं इसको अच्छी तरह से मिक्सअप कर लूँगी। इसमें मैं पानी नहीं ऐड करूँगी और एक एकदम चिपचिपा सा एक डो बनाऊँगी। मतलब डोनट का जो डो होते हैं ना, वो ज़्यादा टाइट नहीं होता है, एकदम नरम। जितना नरम अब बनाओगे आपका डोनट उतना ही सॉफ्ट बनेगा। बिना ईस्ट के और अंडे के ऐसे आप सॉफ्ट डोनट बनाना चाहते हो तो इस ट्रिक्स को ज़रूर फॉलो कीजिए। ये जो डो मैं बना रही हूँ इसको ज़्यादा टाइट मत कीजिए, ये एकदम चिपचिपा सा एकदम नरम सा एक डो बनेगा। देखिए मेरा उंगली में एकदम चिपक रहा है, पर ये ही परफेक्ट है। ऐसे मैं अच्छी तरह से मिक्सअप कर लूँगी। सिर्फ दो से तीन मिनट टाइम लेके मैं इसको मिक्सअप करूँगी। देखिए चिपक रहा है, फिर भी ऐसे ही डो बनाना चाहिए, तब जाके आपका ये जो डोनट है सॉफ्ट बनेगा। इसी टाइम पे मैं इस पे और एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल के मिक्सअप करूँगी। आप चाहो तो बटर, मेल्टेड बटर वो यूज़ कर सकते हो। फिर देखिए इसको मिक्सअप करने के बाद मैं ना इसको एक घंटे के लिए ढक्कन लगा के छोड़ दूँगी। इसको बनाने में ईस्ट का ज़रूरत नहीं होगा और अंडे का ज़रूरत नहीं होगा, फिर भी एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट सा फूला हुआ डोनट बनेगा।
एक घंटा बाद ढक्कन खोल के मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए इसका अंदर का पोर्शन कैसे जाली जाली सा हो गया ना, इसीलिए पता चलता है कि इसका फर्मेंटेशन अच्छी तरह से हो गया, बिना यीस्ट के इसका फर्मेंटेशन हो गया। अब मैं इसको इस कटोरी से निकल के एक जो टेबल है इसके ऊपर रख दूँगी। उससे पहले इसके ऊपर मैं थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल कर लूँगी। अब जब तो आपका जो काउंटर टॉप होते होते हैं ना, उसके ऊपर आप रख के इसको बेल सकते हो। देखिए थोड़ा सा मैं रख के थोड़ा सा मैदा मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। थोड़ा सा मैदा डाल के मैं इसको मिक्सअप कर लिया था। अब मैं इसको बेल लूँगी। देखिए ये कितना सॉफ्ट है, ऐसे ही सॉफ्ट डो मुझे चाहिए था। और इसको बेलने के टाइम में ध्यान पे रखना होगा कि ज़्यादा पतला अब मत बेलिए, थोड़ा सा मोटा करके मुझे इसको बेलनी है। अब एक स्टील का ग्लास मैंने ले लिया और उसकी मदद से देखिए ऐसे राउंड शेप में मैं काट दूँगी। फिर एक्स्ट्रा हिस्सा जो है तो है ना उसको निकाल लूँगी। उसको इकट्ठा करके मैं फिर से ऐसे बना लूँगी, तो ये वेस्ट नहीं होगा। और फिर जो बॉटल का जो ढक्कन होते हैं उसको लेके मिडिल पोर्शन में ऐसे प्रेस करूँगी तो मिडिल पोर्शन जो होते हैं उसमें होल जैसा बन जाएगा, एकदम डोनट के शेप हो जाएगा। तो है ना ये आसान, घर में मौजूद जो चीज़ होते हैं ना उसी चीज़ से मैं इसको बना लिया। और अब ना इसी प्रकार से एक बार बना के देखिए, सचमुच बहुत टेस्टी बनता है और बहुत सॉफ्ट बनता है, एकदम दुकान के जैसा। आप अगर ट्राई करोगे तब ना आपको पता चल रहा है। तो कैसा लग रहा है ये रेसिपी, ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको रेसिपी अच्छे लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो ऐसे ही मैं सब बना लूँगी। देखिए मैं बना लिया, इसका थिकनेस अब देखिए ऐसे ही रहेगा और जब ये मैं फ्राई करूँगी ना तब फूल के तिगुना हो जाएगा। अब मैं एक फ्राइंग पैन पे तेल रिफाइंड ऑयल जो होते हैं ना वो डाल दूँगी और एकदम मीडियम टू लो फ्लेम में इसको फ्राई करूँगी। इसी टाइम पे एक बात को आपको ध्यान पे रखना होगा कि तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। पहले जब अब डोनट को डालोगे तब ज़्यादा गर्म तेल नहीं होना चाहिए। देखिए मैं डालने के बाद इसमें से कैसे बाबल जैसा आ रहा है, है ना, तो ऐसे ही रहेगा तेल। ज़्यादा गरम तेल में आप डालोगे तो बाहर का पोर्शन तुरंत ही जल जाएगा और अंदर का पोर्शन जो होता है ना वो कच्चा जैसा रह जाएगा। इसीलिए इस बात को आपको ध्यान पे रखना होगा। और मैं एक साथ दो करके फ्राई करूँगी, ज़्यादा नहीं फ्राई करूँगी। एक एक पोर्शन देखिए गोल्डन हो गया, अब मैं इसको पलट दूँगी। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पर आपको मीडियम टू लो फ्लेम में इसको फ्राई करना है।
देखिए ये डोनट फूल के डबल हो गया और इसका बाहर का पोर्शन जो होता है ना वो देखिए गोल्डन हो गया और एकदम लो फ्लेम में मैं इसको बना रही हूँ, इसलिए अंदर का पोर्शन भी बन गया है। एकदम सॉफ्ट बनता है, बाहर से तो एकदम गोल्डन दिखता है पर अंदर से एकदम सॉफ्ट बनता है, एकदम दुकान के जैसा। कैसा लग रहा है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगे ना तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। देखिए इसका दोनों साइड गोल्डन हो गया। अब मैं इसको फ्राइंग पैन से निकालूंगी और, और दो ठो डोनट्स मैं ऐसे फ्राई करूंगी। देखिए साइज़ कैसा हो गया, एकदम दुकान के जैसा लग रहा है ना। तो ट्राई कीजिए, जल्दी जाइए। देखिए ऐसे ही मैं सब डोनट को फ्राई कर लिया। देखिए सब डोनट एकदम फूल गया। अब मैं क्या करूँगी, डबल बॉइलिंग जो प्रोसेस होते हैं उसी प्रोसेस से मैं इस चॉकलेट को मेल्ट कर लूँगी। नीचे एक कटोरी में मैं पानी को बॉईल कर लिया था, उसके ऊपर ये चॉकलेट रख के मैं मेल्ट कर लिया। अब मैं मेल्टेड चॉकलेट के ऊपर ये जो डोनट है उसका एक पोर्शन डुबो के मैं इस पर लगा लूँगी चॉकलेट। मैं पहले वाइट चॉकलेट लगा लूँगी और फिर मैं ऐसे ऐसे ही डार्क चॉकलेट को मेल्ट कर लूँगी, फिर मैं इसके ऊपर डार्क चॉकलेट लगा लूँगी। तो देखिएगा एकदम दुकान के जैसा और खाने में बहुत ही यम्मी होते हैं। डार्क चॉकलेट लगा के मैं इसको अपने हिसाब से डेकोरेट करके सर्व करूँगी। आप अपने हिसाब से डेकोरेट कीजिए। देखते ही खाने का मन कर रहा है ना तो जल्दी जाइए, इसको बनाइए और आपका एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो अगर आपको रेसिपी अच्छे लगे ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि आपका जो सपोर्ट है ये मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। देखिए कितना सॉफ्ट बना है। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट दिन मुलाकात होगी और नए एक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।